प्यारे विद्यार्थियों, साथियों, आज हम बात करेंगे ब्रिटिश मंत्रिमंडल के कार्यों, शक्तियों एवं महत्व में वृद्धि के कारण। अर्थात जब हम ब्रिटिश राज व्यवस्था का अध्ययन करते हैं तो व्यवहारिक स्तर पर ये बात उभर कर सामने आती है कि भाई ब्रिटेन में व्यवस्थापिका की बनिस्पत, अर्थात संसद की बनिस्पत मंत्रिमंडल मतलब राजनीतिक कार्यपालिका बहुत ज़्यादा शक्तिशाली हो गई है। ब्रिटेन में मंत्रिमंडल का महत्व बहुत ज़्यादा बढ़ गया है। मंत्रिमंडल के द्वारा अनेकों कार्य किए जाते हैं। तो इन सब बातों को मैं आपको समझाऊंगा कि वास्तव में ब्रिटेन में मंत्रिमंडल का महत्व क्यों बढ़ता जा रहा है, मंत्रिमंडल की शक्तियां क्यों बढ़ रही हैं, मंत्रिमंडल के कार्यों की संख्या में दिन प्रतिदिन वृद्धि क्यों हो रही है, दिन प्रतिदिन वृद्धि क्यों हो रही है, इन सभी कारणों पर हम चर्चा करेंगे। तो इसके लिए सबसे पहले मेरे प्यारे विद्यार्थियों, प्रतिदिन जो हम एक लेक्चर अपलोड करते हैं हमारे यूट्यूब चैनल पर, इसकी जानकारी आपको प्राप्त हो सके, इसके लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कीजिएगा। आशा करता हूँ आपने सब्सक्राइब कर दिया होगा। Thank you very much, thank you very much. इसी के साथ में मेरे प्राण से प्यारे विद्यार्थियों, जिन विद्यार्थियों को हमारे चैनल की जानकारी है, उनका ये दायित्व है कि अन्य विद्यार्थियों को भी हमारे चैनल से अवगत कराएं, जिससे कि ज़्यादा से ज़्यादा विद्यार्थियों का हित हो सके। मैं विशेषकर भाई, मेरा चैनल पर आने का कोई लक्ष्य नहीं था, लेकिन जब मैं लगातार महाविद्यालयों में स्नातकोत्तर स्तर के विद्यार्थियों को पढ़ा रहा था, इसी के साथ में यूजीसी नेट की तैयारी कर रहे विद्यार्थियों का बार-बार मैंने मार्गदर्शन किया। उनका कहना था कि सर प्लीज़ आप अपने लेक्चर यूट्यूब चैनल पर अपलोड कीजिएगा। मैंने उनका विशेष आग्रह करने पर उनकी बातें स्वीकार की। बस इसी बात को ध्यान में रखते हुए मैं आपके सामने प्रस्तुत हो रहा हूँ और मेरा मूल लक्ष्य अब यही है कि मैं राजनीति विज्ञान के संपूर्ण पाठ्यक्रम को अपने यूट्यूब चैनल पर आपको उपलब्ध कराऊंगा। और यहाँ केवल दिखावा नहीं होगा। क्या कह रहा हूँ मैं, मैं दिखावा नहीं करूँगा। हम जो भी टॉपिक लेंगे भाई, उसको गंभीरता से, गहराई से, उसके अंतः स्थल तक जाकर मेरे प्यारे विद्यार्थियों को समझाऊंगा। मैं कोई भी टॉपिक क्यों ना हो राजनीति विज्ञान का, प्रत्येक टॉपिक में तैरने का प्रयास करूँगा, डूबने का प्रयास करूँगा, गोते लगाने का प्रयास करूँगा। किसके लिए? अपने विद्यार्थियों के लिए। तो मेरे प्राणों से प्यारे विद्यार्थियों, हम जो भी टॉपिक आपके सामने ला रहे हैं उसको गंभीरता से, गहराई से समझने का प्रयास कीजिएगा। मैं क्या कह रहा हूँ कि हमारा लक्ष्य दिखावा करना नहीं है, हमारा लक्ष्य है राजनीति विज्ञान को राजनीति विज्ञान मानते हुए अपने विद्यार्थियों को समझाना। अर्थात मैं मूलतः राजनीति विज्ञान को एक सर्वोच्च विज्ञान मानता हूँ और राजनीति विज्ञान जल्दी ही राजनीति का विज्ञान बने, ये हमारा लक्ष्य है। क्या राजनीति विज्ञान जल्दी ही राजनीति का विज्ञान बने, साइंस ऑफ पॉलिटिक्स। ठीक है, अब ध्यान दें, ब्रिटिश मंत्रिमंडल के कार्य तथा शक्ति महत्व में वृद्धि के कारण, मतलब ब्रिटेन मंत्रिमंडल के जो कार्य हैं उनकी संख्या बढ़ रही है, इसका महत्व भी दिन प्रतिदिन बढ़ रहा है, हैं, इसकी शक्तियाँ भी बढ़ती जा रही हैं। तो इसका मूल कारण क्या है, उन कारणों पर हम चर्चा करेंगे। मैंने आपके लिए दस बिंदु तैयार किए हैं। अब इसको समझें कैसे, ध्यान दें भाई। सबसे पहले तो ये बात स्पष्ट हो जानी चाहिए कि मंत्रिपरिषद और मंत्रिमंडल में क्या अंतर होता है। तो इसके लिए मैंने वीडियो अपलोड कर दिया है, प्लेलिस्ट में देख सकते हैं। वहाँ मैंने ये भी बताया है कि मंत्रिपरिषद का क्या अर्थ है, मंत्रिमंडल का क्या अर्थ है और मंत्रिपरिषद और मंत्रिमंडल में क्या अंतर है। ये दोनों बातें मैंने समझा दी हैं। आप प्लेलिस्ट में देखेंगे किस नाम से, मंत्रिपरिषद व मंत्रिमंडल का अर्थ और अंतर। ठीक है, अब हम आगे बढ़ते हैं। सबसे पहले ये बात स्पष्ट हो जानी चाहिए कि भाई मंत्रिमंडल का अर्थ क्या होता है। जब तक आप ये नहीं समझेंगे मंत्रिमंडल है ही क्या चीज़, तो फिर उसकी शक्तियाँ कैसे समझ पाएंगे। बिल्कुल सामान्य सा अभिप्राय है। इसके लिए मैंने आपके लिए डायग्राम भी बनाया है, यहाँ पर ये भी डायग्राम बनाया है इसको समझने के लिए, उधर भी डायग्राम बनाया जिससे कि आप इस मंत्रिमंडल को पूर्ण रूप में समझ सकें। तो देखिएगा भाई, मंत्रिमंडल का प्रादुर्भाव, विकास, इस सब के लिए मैंने अलग से वीडियो अपलोड कर दी है, प्लेलिस्ट में देख सकते हैं। मंत्रिमंडल का सामान्य सा अर्थ है क्या कि मंत्रिमंडल, आप नोट कीजिएगा, नोट कीजिएगा, मंत्रिमंडल उस राजनीतिक समिति से है जो प्रधानमंत्री के नेतृत्व में कार्यपालिका शक्तियों का प्रयोग करती है। मतलब मंत्रिमंडल का आशय, मंत्रिमंडल का आशय या तात्पर्य, आशय या तात्पर्य, ध्यान दीजिएगा, मैंने थोड़ा संक्षिप्त में लिखता हूं मैं। क्या मंत्रिमंडल का आशय उस राजनीतिक समिति से है जो प्रधानमंत्री के नेतृत्व में कार्यपालिका शक्तियों का प्रयोग करती है। प्रधानमंत्री के नेतृत्व में कार्यपालिका शक्ति का प्रयोग करती है, मंत्रिमंडल हो गया। हम्म, जिसको कि अपन राजनीतिक कार्यपालिका कहते हैं। तो यहाँ क्या कहा है मैंने कि मंत्रिमंडल का तात्पर्य उस राजनीतिक समिति से है, ये समिति होगी राजनीतिक समिति, मंत्रिमंडल समिति से जो प्रधानमंत्री के नेतृत्व में कार्यपालिका शक्तियों का प्रयोग करती है। प्रधानमंत्री के नेतृत्व, इसका नेतृत्व कौन करेगा? प्रधानमंत्री। हम्म, वास्तविक रूप में देखा जाए तो आज हम कह सकते हैं कि ब्रिटेन में भाई मंत्रिमंडल शक्तिशाली हो ही गया है, सत्य बात। लेकिन मंत्रिमंडल में भी देखा जाए तो प्रधानमंत्री सर्वे सर्वा बन बैठा है, जिसको नाम दिया गया है प्रधानमंत्री शासन। और प्रधानमंत्री शासन के ऊपर भी मैंने अलग से मेरे प्यारे विद्यार्थियों के लिए वीडियो अपलोड कर दिया है, प्लेलिस्ट में देखिएगा। मतलब यहाँ मैंने आपको जो डायग्राम दिया है इसको समझे पहले। देखो भाई, व्यवस्थापिका, कार्यपालिका, प्रधानमंत्री, न्यायपालिका स्वतंत्र दिखाया है, क्योंकि अपवाद को छोड़ करके ज़्यादातर देशों में न्यायपालिका स्वतंत्र रहती है। मूल बात होती है व्यवस्थापिका और कार्यपालिका का आपसी संबंध क्या है। तो ब्रिटेन में संसदात्मक शासन प्रणाली है, ब्रिटेन संसदात्मक शासन प्रणाली का जनक है। तो संसदात्मक शासन प्रणाली किसको कहते हैं? जिसमें कार्यपालिका व्यवस्थापिका में से निकलती हो, कार्यपालिका व्यवस्थापिका के प्रति उत्तरदायी होती हो। क्या कार्यपालिका व्यवस्थापिका के प्रति उत्तरदायी होती हो? व्यवस्थापिका कार्यपालिका मतलब मंत्रिमंडल के विरुद्ध अविश्वास प्रस्ताव लाए, अविश्वास प्रस्ताव पारित हो जाता है, त्याग पत्र दे। मतलब संसदात्मक शासन प्रणाली का मूल भावार्थ ये है कि संसदात्मक शासन प्रणाली में संसद संप्रभु होती है, विशेषकर जैसे कि ब्रिटेन में प्रारंभ में हम देखें तो सोलह सौ नवासी ईस्वी में जो अधिकार पत्र सामने आया था उसमें राजा की निरंकुशता को समाप्त किया गया था और संसद की संप्रभुता को स्वीकार किया गया था। तो वो संसदात्मक शासन प्रणाली मूलतः है। क्यों? क्योंकि मंत्रिमंडल संसद के अधीन था। लेकिन भाई धीरे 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 परिस्थितियां बदलती हैं और व्यवहार में आज स्थिति ये हो गई है कि संसद मंत्रिमंडल के अधीन आ गई, अर्थात आज सर्वेसर्वा मंत्रिमंडल बन गई। सैद्धांतिक स्थिति तो ये है कि भी ब्रिटेन में आज भी कहा जाता है कि संसद की संप्रभुता है, संसद संप्रभु है, संसद जैसा चाहे वैसा कानून बना सकती है। न्यायपालिका व्यवस्थापिका के द्वारा बनाए कानूनों को भी अवैध अमान्य घोषित नहीं कर सकती है। यस यस, यही तो संसद की संप्रभुता है। लेकिन ये सैद्धांतिक स्थिति है, व्यवहारिक स्थिति ये है कि वास्तव में स्वयं मंत्रिमंडल ही संसद पर नियंत्रण रखती है। कैसे? क्यों? क्योंकि जब मंत्रिमंडल को लगता है कि मेरी नीतियों का मेरी नीतियों का राष्ट्र के द्वारा समर्थन किया जा रहा है और लोक सदन व्यवस्थापिका प्रथम सदन लोक सदन हमारी नीतियों को स्वीकार नहीं कर रहा है और राष्ट्र का पूरा समर्थन प्राप्त है, तो ऐसी स्थिति में मंत्रिमंडल सम्राट से परामर्श करके लोक सदन का विघटन करा देती है मंत्रिमंडल। और लोक सदन के सदस्य नहीं चाहेंगे कि हम समय से पहले पद छोड़ें, यहाँ तक कि सत्तारूढ़ दल ही नहीं विरोधी दल भी नहीं चाहेगा।
कि भाई हम जल्दी से पद छोड़ दें। क्यों? क्योंकि विरोधी दल भी ये चाहेगा कि पाँच वर्ष तो पूरा करें। तो सत्तारूढ़ दल की बात तो अलग है, विरोधी दल भी इस भय से भयभीत रहता है कि कहीं मंत्रिमंडल सम्राट से परामर्श करके और लोक सदन को विघटित ना करा दे। इसलिए विरोधी दल के द्वारा भी विशेषकर मंत्रिमंडल की जो महत्वपूर्ण बातें होती हैं उनको तो स्वीकार किया ही जाता है मेरे भाई। तो ये डायग्राम मैंने इसलिए बनाया है कि भाई ब्रिटेन में संसदात्मक शासन प्रणाली है, व्यवस्थापिका और कार्यपालिका में घनिष्ठ संबंध है। जैसे भाई मंत्रिमंडल व्यवस्थापिका के प्रति उत्तरदायी है, मतलब विशेषकर लोक सदन के प्रति है। और जो ये मंत्रिमंडल है वो कहाँ से निकलता है? व्यवस्थापिका में से निकलता है। भाई जिस दल को बहुमत प्राप्त होता है उस दल में से ही मंत्रिमंडल का गठन किया जाता है। तो पहले तो ये व्यवस्थापिका के सदस्य बनते हैं, उसके बाद ही मंत्रिमंडल गठन किया जाता है। तो कार्यपालिका व्यवस्थापिका में से निकलती है। और यहाँ मैंने प्रधानमंत्री इसलिए दिखाया क्योंकि वास्तविक रूप में मंत्रिमंडल का नेतृत्व प्रधानमंत्री ही करता है और प्रधानमंत्री के नेतृत्व में ही मंत्रिमंडल का गठन किया जाता है। किसके लिए? कार्यपालिका शक्तियों का प्रयोग करने के लिए। और जो ये एक राजनीतिक समिति है, क्या कह रहा हूँ मैं, एक राजनीतिक समिति, यही क्या है, वास्तविक रूप में मंत्रिमंडल है जिसका नेतृत्व प्रधानमंत्री करता है। न्यायपालिका ज़्यादातर देशों में स्वतंत्र होती है, इसलिए मैंने यहाँ स्वतंत्र दिखाया है आपको। मूलतः यहाँ ब्रिटेन में संसदात्मक शासन प्रणाली का जो प्रारूप है वो ये है आपके सामने। अब हम मंत्रिमंडल की शक्तियों को समझे उससे पहले ध्यान दीजिएगा, यहाँ दो स्थितियाँ होती हैं, एक तो सैद्धांतिक स्थिति है और दूसरी व्यवहारिक स्थिति। देखो अभी हम इन बिंदु पर नहीं गए, पृष्ठभूमि तैयार करें तभी तो समझेंगे आप इसको। भाई सैद्धांतिक स्थिति तो क्या है आप देखिएगा, सैद्धांतिक स्थिति तो ये है क्या कि भी ब्रिटेन में संसद संप्रभु है, मतलब सिद्धांत में देखते हैं तो ब्रिटेन में संसद अर्थात व्यवस्थापिका बहुत शक्तिशाली सिद्धांत में, वास्तव में वहाँ ब्रिटेन में संसद की संप्रभुता के सिद्धांत को अपनाया गया है। आपसे एग्जाम पूछा भी जा सकता है, निम्न में किस देश में संसद की संप्रभुता के सिद्धांत को अपनाया गया है, तो कहाँ? ब्रिटेन में। संसद की संप्रभुता का भावार्थ क्या है भाई? ब्रिटेन की संसद किसी भी विषय पर, किसी भी क्षेत्र के लिए किसी भी प्रकार का कानून बना सकती है। व्यवस्थापिका के द्वारा बनाए गए कानूनों को न्यायपालिका भी अवैध है, न्यायपालिका भी अवैध घोषित नहीं कर सकती है। मतलब व्यवस्थापिका जैसा चाहे वैसा कानून बना सकती है। जैसे नहीं है ब्रिटेन में डी लोलमे ने कहा है कि ब्रिटिश संसद सब कुछ कर सकती है, केवल स्त्री को पुरुष और पुरुष की स्त्री नहीं बना सकती है। किसने की? डी लोलमे ने। तो यही बात है। परंतु भाई ये केवल सैद्धांतिक स्थिति है, व्यवहार में संसद आज केवल पंजीकरण करने वाली संस्था रह गई है, वहाँ केवल रजिस्ट्रेशन किया जाता है। व्यवहार में तो अब हम देखेंगे व्यवहारिक स्थिति, व्यवहार में तो ब्रिटेन में मंत्रिमंडल ही शक्तिशाली हो गया, मंत्रिमंडल ही संसद पर नियंत्रण रखता है। जबकि सिद्धांत में ऐसा लगता है कि संसद मंत्रिमंडल को नियंत्रित करती है, मंत्रिमंडल संसद के अधीन है, लेकिन व्यवहार में मंत्रिमंडल ही व्यवस्थापिका को अपने अधीन रखता है। क्यों? क्योंकि मंत्रिमंडल के पास एक ऐसी शक्ति है, एक ऐसी शक्ति है जिससे कि व्यवस्थापिका नियंत्रण में रहती है। कौन सी शक्ति है? लोक सदन को विघटित करने की शक्ति, लोक सदन को विघटित करने की शक्ति। मंत्रिमंडल सम्राट से परामर्श करके, सम्राट से परामर्श करके, विशेषकर प्रधानमंत्री सम्राट से परामर्श करके लोक सदन का विघटन करा सकता है। तो ये भय बना रहता है इनको कि कहीं भाई मंत्रिमंडल को ऐसा लगे कि लोक सदन उसकी नीतियों का समर्थन नहीं कर रहा है तो कहीं ये लोक सदन का विघटन ना करा दे, इनको भय बना रहता है। इसलिए मंत्रिमंडल की नीतियों का लोक सदन के द्वारा समर्थन किया जाता है और न केवल सत्तारूढ़ दल बल्कि विरोधी दल के द्वारा भी मंत्रिमंडल की नीतियों का समर्थन किया जाता है। उनको भी भय बना रहता है कि हमको भी समय से पहले पद छोड़ना पड़ जाएगा। यस, तो व्यवहार में मंत्रिमंडल ही संसद को नियंत्रण में रखती है। विशेषकर यहाँ व्यवस्थापिका संसद मीन्स, संसद मीन्स लोक सदन, लोक सदन, क्योंकि ब्रिटेन में लोक सदन ही शक्तिशाली है जो कि ब्रिटिश संसद का प्रथम सदन है। लॉर्ड सभा तो एक शक्तिहीन सदन है, एक दुर्बल सदन है। आज हम ब्रिटेन में देखते हैं तो लॉर्ड सभा तो एक विलंबकारी सदन बन के रह गया। बाकी लॉर्ड सभा के ऊपर अलग से मैं वीडियो अपलोड करूंगा, लोक सदन के ऊपर मैंने वीडियो अपलोड कर दी है, प्लेलिस्ट में देख सकते हैं। इसलिए सारी बातें हम ज़्यादा यहाँ बताते हैं तो वीडियो लंबी हो जाती है, आप स्वयं देख सकते हैं प्लेलिस्ट में लोक सदन वास्तव में है क्या चीज़। आप देखो ये सैद्धांतिक स्थिति होगी, सिद्धांत में संसद संप्रभु है जबकि व्यवहार में मंत्रिमंडल सर्वे सर्वा है। अब इसके बाद मूल बात आती है कि भाई आज वर्तमान में ब्रिटेन में मंत्रिमंडल इतनी शक्तिशाली क्यों हो गई है कि मंत्रिमंडल ही संसद को अपने नियंत्रण में रखती है, हैं? मंत्रिमंडल ही एक वास्तविक कार्यपालिका है, मंत्रिमंडल ही अन्य सब संस्थाओं को अपने अधीन रखती है, अन्य सब संस्थाओं को अपने अधीन रखती है, विशेषकर व्यवस्थापिका। तो ऐसा क्या परिवर्तन आया कि सोलह सौ नवासी में तो संसद संप्रभु थी, सोलह सौ नवासी के अधिकार पत्र के द्वारा संसद को ही संप्रभु बनाया गया था, राजा की निरंकुशता को समाप्त कर दिया गया था, लेकिन आज मंत्रिमंडल शक्तिशाली हो गया है, आज मंत्रिमंडल ही संसद को अपने अधीन रखता है। ऐसा क्या परिवर्तन आया? मैं यहाँ कहूँगा कि ना केवल ब्रिटेन बल्कि पूरी दुनिया में भाई जहाँ कहीं भी लोकतांत्रिक शासन प्रणालियाँ हैं ना, मंत्रिमंडल ही शक्तिशाली होते जा रहे हैं। कैसे भाई? जब हम व्यवस्थापिका और कार्यपालिका का तुलनात्मक अध्ययन करते हैं तो व्यवस्थापिकाओं की बनिस्पत कार्यपालिकाएं, राजनीतिक कार्यपालिका मतलब मंत्रिमंडल, कार्यपालिकाएं शक्तिशाली होती जा रही हैं। मैंने इसके ऊपर भी वीडियो अपलोड कर दिया है कि कार्यपालिका की शक्ति में वृद्धि क्यों हो रही है, एक देश नहीं पूरी दुनिया के संदर्भ में। और व्यवस्थापिका शक्तियां कम क्यों होती जा रही हैं, दोनों के ऊपर वीडियो अपलोड कर दिया। क्या व्यवस्थापिका शक्तियां कम क्यों होती जा रही हैं और कार्यपालिका शक्तियां क्यों बढ़ती जा रही हैं, इन दोनों के ऊपर मैंने अलग से वीडियो अपलोड कर दिया है, प्लेलिस्ट में देख सकते हैं। एक एक टॉपिक पर मैं आपके लिए एक वीडियो तैयार करूंगा, ये मैं दृढ़ विश्वास से कर रहा हूं, पर जैसे मैं समझाता हूं वैसे समझिएगा। अब क्या कारण है कि इसकी शक्तियां बढ़ती जा रही हैं, उन कारणों पर चर्चा करेंगे। मैंने यहाँ आपके लिए दस बिंदु तैयार किए हैं, एग्जाम में किसी भी रूप में प्रश्न पूछा जाए आप इसको समझ जाइएगा, आंसर गलत हो ही नहीं सकता। और स्नातक स्तर पर, स्नातकोत्तर स्तर पर आपसे प्रश्न पूछा जाता है कि मंत्रिमंडल की शक्तियां क्यों बढ़ती जा रही हैं, तो ये दस कारण बता दीजिएगा, इसको तरीके से आप समझाइएगा, आपको कोई परेशानी नहीं आएगी। नंबर एक, पहला कारण है मंत्रिमंडल की शक्ति में वृद्धि का द्विदल पद्धति। भाई ब्रिटेन में एक दलीय पद्धति है, द्विदलीय, बहुदलीय, द्विदलीय पद्धति है। हाँ, आज विशेषकर वहाँ राजनीति में प्रतियोगी दल दो ही हैं। कौन कौन से? अनुदार दल और मजदूर दल। कौन? अनुदार दल और मजदूर दल। भाई जब द्विदलीय पद्धति होती है तो निश्चित है एक दल को बहुमत मिलेगा और एक दल विपक्ष में बैठेगा। एक दल को बहुमत मिलेगा, एक दल विपक्ष में बैठेगा। तो ऐसी स्थिति में वहां जो मंत्रिमंडल का गठन होगा वो एक दलीय मंत्रिमंडल होगा। मतलब यहाँ संयुक्त मंत्रिमंडल गठन नहीं होगा, यहाँ गठबंधनी सरकार नहीं होगी, क्योंकि स्पष्ट बहुमत मिलेगा एक दल को। स्पष्ट बहुमत मिलेगा तो एक दलीय मंत्रिमंडल का गठन होगा, मतलब एक दल में से ही मंत्रिमंडल के सदस्यों का लिया जाएगा, मंत्रिमंडल निर्माण किया जाएगा। तो ऐसी स्थिति में क्या होगा कि जब एक दलीय मंत्रिमंडल का निर्माण होगा तो वास्तविक रूप में इन्हें किसी अन्य के समर्थन की जरूरत नहीं होती है और ये मजबूती से राष्ट्र के लिए अपनी नीतियां बनाते हैं और व्यवस्थापिका में, मतलब संसद में, मतलब लोक सदन में, विशेषकर लोक सदन में इनको स्पष्ट बहुमत प्राप्त होता है। तो लोक सदन भी इनकी नीतियों को अस्वीकार नहीं कर सकता, स्वीकार करना पड़ेगा। अगर अस्वीकार करने का साहस किया तो मंत्रिमंडल सम्राट से परामर्श करके लोक सदन का विघटन करा देगा। इसलिए लोक सदन के सदस्य नहीं चाहेंगे कि हम समय से पहले पद छोड़ें। अतः कहा जा सकता है कि द्विदलीय पद्धति होने के कारण ब्रिटेन में मंत्रिमंडल शक्तिशाली बन गया है, क्योंकि अपने बहुमत के आधार पर वह लोक सदन से अपनी नीतियों को पारित करा लेता है। कार्यपालक स्वयं है ही और व्यवस्थापिका में इसका बहुमत होता है लोक सदन। जिस दल को स्पष्ट बहुमत प्राप्त होता है उसकी तो सरकार बनती है, उसका नेता ही प्रधानमंत्री बनता है। तो वास्तविक रूप में देखा जाए तो जहां कहीं भी द्विदलीय व्यवस्था होती है वहां मंत्रिमंडल शक्तिशाली मिलेगा ही मिलेगा। वैसे ये कोई अंतिम बात नहीं है, मैं ये कह रहा हूँ कि पूरी दुनिया में अंतर्राष्ट्रीय राजनीति के स्वरूप में परिवर्तन होने के कारण पूरी दुनिया में राज्य के कार्यों की संख्या में वृद्धि होने के कारण भाई मंत्रिमंडल शक्तिशाली होते जा रहे हैं। केवल ब्रिटेन की बात नहीं है, पूरी दुनिया में जहाँ कहीं भी लोकतांत्रिक शासन प्रणालियाँ हैं, फिर चाहे वह अमेरिका हो, हैं, ब्रिटेन हो, भारत हो, जापान हो, स्विट्जरलैंड हो, कोई भी देश क्यों ना हो। तो पहला कारण होगा। दूसरा है कठोर दलीय अनुशासन। ध्यान दीजिएगा भाई, भाई ये तो क्लियर है कि ब्रिटेन में कठोर दलीय अनुशासन है। मैंने अमेरिका की दलीय व्यवस्था जब आपको समझाई थी तब कहा था कि अमेरिका में दलों का कठोर अनुशासन नहीं है, शिथिल अनुशासन है, जबकि ब्रिटेन में कठोर दलीय अनुशासन है। और कठोर दलीय अनुशासन होने के कारण, कठोर दलीय अनुशासन होने के कारण वास्तविक रूप में वहाँ जिस राजनीतिक दल को बहुमत प्राप्त होता है उसके सदस्य जैसा मंत्रिमंडल कहेगा उसके अनुरूप कार्य करना पड़ेगा। कैसे? वास्तविक रूप में सभी दलों के द्वारा, सभी दल मीन्स दल तो दो के अलावा और भी हैं, परंतु द्विदलीय व्यवस्था है वहाँ, दल तो और भी हैं पर वो प्रतियोगी दल नहीं है। तो हम विशेषकर कहेंगे दोनों दलों के द्वारा, अनुदार दल और मजदूर दल के द्वारा अपने सचेतक रखे जाते हैं, जिनको व्हिप भी बोलते हैं। सचेतक क्या करता है? वास्तविक रूप में सचेतक का कार्य ये होता है कि दल के सदस्यों को ये निर्देश देता है, ये सचेतक दल के सदस्यों को, चाहे वो सत्तारूढ़ दल हो या विरोधी दल हो, दल के सदस्यों को सचेतक के निर्देश देता है कि कौन से विधेयक का समर्थन करना है और कौन से विधेयक का विरोध करना है, और दल के सदस्य सचेतक जैसा कह रहा है उसके अनुसार ही निर्णय लेंगे, अन्यथा इनके विरुद्ध जाने का मतलब होता है उनका राजनीतिक जीवन समाप्त हो जाना। दल के कठोर नियंत्रण में इनको कार्य करना पड़ता है और दो ही दलीय सचेतक होते हैं। दलीय सचेतक जैसा प्रधानमंत्री कहेगा उसके अनुरूप दल के सदस्यों को निर्देश देंगे। तो ऐसी स्थिति में कहा जा सकता है वास्तविक रूप में मंत्रिमंडल ही सर्वे सर्वा हो जाता है। क्यों? क्योंकि प्रधानमंत्री दलीय सचेतक से कहेगा कि दल के सदस्यों को ये निर्देश दे कि इस विधेयक के पक्ष में जाना है, इस विधेयक के विपक्ष में जाना है, मतलब इस विधेयक का समर्थन करना है, इसका समर्थन नहीं करना है, और दल के सदस्यों की बात माननी पड़ेगी। तो सर्वे सर्वा कौन हो गया? मंत्रिमंडल। किस कारण? कठोर दलीय अनुशासन के कारण। मतलब सत्तारूढ़ दल के सदस्य जिनको बहुमत प्राप्त हुआ है, भाई सचेतक के निर्देश के विपरीत निर्णय ले ही नहीं सकते। अगर दलीय सचेतक के निर्णयों के विपरीत, दलीय सचेतक के निर्देशों के विपरीत दल के सदस्यों ने मतदान किया, निर्णय लिया, तो उनका राजनीतिक जीवन समाप्त, दल की सदस्यता से निष्कृत कर दिया जाएगा, निष्कासित कर दिया जाएगा, हटा दिया जाएगा, राजनीतिक दल से बाहर निकाल दिया जाएगा। समझ रहे हैं? तो ये हो गया कठोर दलीय अनुशासन। तीसरा है सुधार कानूनों का परिणाम। भाई ब्रिटेन में मंत्रिमंडल के शक्तिशाली होने का तीसरा कारण है सुधार कानूनों का परिणाम। देखो ध्यान दें, अठारह सौ बत्तीस, सड़सठ और चौरासी के द्वारा वास्तविक रूप में <clears throat> वहाँ चुनाव में कुछ सुधार किया गया। इससे पहले क्या था, बत्तीस से पहले कि व्यक्ति जब चुनाव लड़ता था तो व्यक्तिगत रूप में रखता था, व्यक्तिगत रूप में ही चुनाव लड़ता था, राजनीतिक दल की सहायता प्राप्त नहीं होती थी। लेकिन अठारह सौ बत्तीस, सड़सठ और चौरासी के सुधार कानूनों के बाद में क्या हुआ कि जब व्यक्ति राजनीतिक दलों की सहायता चुनाव चुन करके आने लगे, क्या चुन करके आने लगे, मतलब बत्तीस से पहले व्यक्ति व्यक्तिगत रूप में चुनाव लड़ता था, लेकिन बत्तीस के बाद में क्या हो गया कि व्यक्ति राजनीतिक दल की सहायता से चुनाव जीत करके आने लगा या चुन करके आने लगे। किसकी? राजनीतिक दलों की सहायता से चुनकर आने लगे। मैंने लिखा जब व्यक्ति राजनीतिक दलों की सहायता से चुनकर आने लगे अठारह सौ बत्तीस के बाद में, तो ऐसी स्थिति में राजनीतिक दल इनको सहायता दे रहे हैं और राजनीतिक दल का कठोर अनुशासन है ब्रिटेन में, तो भाई दल के सदस्यों को राजनीतिक दल की बात माननी है और राजनीतिक दल में जिसको बहुमत प्राप्त होता है, राजनीतिक दलों में जिसको बहुमत प्राप्त होता है उसकी सरकार बनती है। तो मंत्रिमंडल जैसा कहेगा, प्रधानमंत्री जैसा निर्देश देगा, दलीय सचेतक वैसा ही दल के सदस्यों को निर्देश देगा और दल के सदस्यों को वो बात माननी पड़ती है। मूलतः यहाँ ये कहा जा सकता है कि राजनीतिक दलों की सहायता से व्यक्ति चुनाव जीत कर आ रहा है, तो ऐसी स्थिति में दल के अनुशासन में भी इनको रहना पड़ेगा। इस आधार पर भी मंत्रिमंडल शक्तिशाली होता जा रहा है। चौथा है लोक सदन पर अत्यधिक कार्यभार। अब ध्यान देंगे, चौथा लोक सदन पर अत्यधिक कार्यभार। भाई जो व्यवस्थापिका का प्रथम सदन है लोक सदन, दूसरा लोकसभा है, तो लोक सदन पर अत्यधिक कार्यभार आ गया। मतलब वास्तव में <clears throat> भाई प्राचीन समय का जो राज्य था, पूरी दुनिया की बात कह सकते हैं हम, वो पुलिस राज्य था, डंडे वाला राज्य था। मतलब केवल व्यक्ति के जीवन और संपत्ति की सुरक्षा से संबंधित कार्य करता था, है ना, जिसको पुलिस राज्य कहा जाता है। लेकिन आज हम देखते हैं कि राज्य का स्वरूप बदल गया है। आज का राज्य क्या है? पुलिस राज्य नहीं है, लोक कल्याणकारी राज्य है, जन कल्याणकारी राज्य है, जनता के कल्याण से संबंधित कार्य करता है, नीतियाँ बनाता है। तो ऐसी स्थिति में क्या हुआ भाई, संसद पर कार्यभार बढ़ गया।
जब राज्य का स्वरूप बदल गया, कल्याणकारी राज्य बन गया, तो कार्य ज़्यादा होंगे, ज़्यादा कार्य होंगे तो फिर क्या हो गया, लोक सदन पर अत्यधिक कार्यभार आ गया। अब बहुत ज़्यादा कार्यभार आ गया तो स्वयं लोक सदन को तो सीधी सी बात है लगभग लगभग एक वर्ष तो चुनाव की तैयारी में लग जाता है इनको। हम्म, इसी के साथ में वास्तविक रूप में इनके पास इतना समय भी नहीं होता है और एक वर्ष में लगभग हम कह सकते हैं कि छः माह तक तो इनका अधिवेशन ही नहीं होता है, हैं? संसद सत्र में नहीं होती है। तो वास्तव में इनके पास तो बहुत समय ऐसा होता है जिसके लिए ये देश के लिए नीतियाँ बना ही नहीं सकते हैं। ये विशेषकर चुनाव की तैयारी में ही हमें कह सकते हैं कि बहुत समय व्यतीत कर देते हैं। तो लोक सदन पर बहुत ज़्यादा कार्यभार होने के कारण क्या हुआ कि ऐसी स्थिति में मंत्रिमंडल फिर बाजी मार ले जाती है। कैसे? लोक सदन के सदस्य भाई विधेयकों के बारे में भी इतना ध्यान नहीं देते हैं। विधेयकों की गंभीरता, किस प्रकार के विधेयक बनाने हैं, प्रस्तुत करने हैं, कानूनों का क्या ब्यौरा होगा, ये सब मंत्रिमंडल ही तय करता है, क्योंकि लोक सदन के पास समय नहीं होता है। तो जब मंत्रिमंडल ही विधेयकों का जो प्रारूप होता है वो तैयार करता है तो मंत्रिमंडल डेफिनेटली शक्तिशाली होगा। डेफिनेटली। किसके कारण हुआ ये? राज्य के स्वरूप में परिवर्तन होने के कारण न केवल ब्रिटेन बल्कि पूरी दुनिया में मंत्रिमंडल इस कारण शक्तिशाली होता जा रहा है कि भाई जो व्यवस्थापिकाएँ होती हैं उनके पास इतना समय नहीं होता है और कार्यभार बहुत ज़्यादा होता है, इसलिए मंत्रिमंडल ही जो है हम कह सकते हैं कि जो विधेयक होता है, विधेयक का जो प्रारूप होता है वो मंत्रिमंडल ही तैयार करता है, ठीक है। और उसके बाद में लोक सदन में, ब्रिटेन में लोक सदन में प्रस्तुत कर दिया जाएगा, हैं, तो वहाँ वास्तव में उनका बहुमत होता है और वो पारित आसानी से हो जाता है, इसलिए मंत्रिमंडल शक्तिशाली हो गया। पांचवा है शासन कार्य की जटिलता। भाई वास्तव में मंत्रिमंडल शक्तिशाली ब्रिटेन में इसलिए भी होता जा रहा है, ना केवल ब्रिटेन बल्कि मैं तो कह सकता हूँ पूरी दुनिया में जहाँ भी लोकतांत्रिक शासन प्रणाली, चाहे भारत की बात ले लिया, भारत में भी ऐसा ही हो रहा है। तो शासन कार्य की जटिलता देखो, अब राज्य का स्वरूप तो बदल गया, हाँ, लोक कल्याणकारी राज्य बन गया आज, प्राचीन समय पुलिस राज्य था, अब इसके कार्यों की संख्या बढ़ गई, और कार्यों की संख्या बढ़ने के साथ साथ क्या हो गया कि शासन के कार्य बहुत जटिल हो गए, बहुत कठिन हो गए। अब उन जटिल कार्यों को, कठिन कार्यों को लोक सदन के सदस्य, व्यवस्थापिका के सदस्य समझ नहीं सकते, क्योंकि उनमें इतनी योग्यता नहीं होती है। जबकि मंत्रिमंडल के सदस्य, व्यवस्थापिका के जो सदस्य तो उनसे कहीं ज़्यादा योग्य होते हैं, अनुभवी होते हैं। इसलिए शासन की जटिलता को मंत्रिमंडल के सदस्य फिर भी समझ जाते हैं, पर लोक सदन के सदस्य इतनी आसानी से उसको नहीं समझ सकते हैं। तो ऐसी स्थिति में स्वयं संसद, स्वयं व्यवस्थापिका मीन्स लोक सदन, ब्रिटेन में संसद का मतलब लोक सदन ही माना जाता है क्योंकि लॉर्ड सभा तो शक्तिहीन सदन है। तो वास्तव में स्वयं लोक सदन के सदस्य भी यही चाहते हैं कि भी चलो हमारे पास तो समय भी नहीं है, कार्यभार बहुत ज़्यादा है, कोई बात नहीं, मंत्रिमंडल शक्ति का प्रयोग करे, हमें कोई परवाह नहीं है, ये स्वयं जैसा चाहें <laughs> विधेयक का प्रारूप तैयार करें, लोक सदन में बहुमत होता है, पारित हो जाता है। तो वास्तव में शासन कार्य की जटिलता के कारण भी मंत्रिमंडल के पास जो है धीरे धीरे शक्तियाँ बढ़ती जा रही हैं। ना केवल ब्रिटेन बल्कि भारत में भी ऐसा ही है, और ना केवल भारत ब्रिटेन बल्कि पूरी दुनिया में जहाँ कहीं भी लोकतांत्रिक शासन प्रणाली हैं, वास्तविक रूप में आज शासन कार्य जटिल हो गए। ऐसी स्थिति में जटिल कार्यों को मंत्रिमंडल के द्वारा ही संभाला जाता है, अतः मंत्रिमंडल शक्तिशाली होता जा रहा है। छठा है प्रदत्त व्यवस्थापन। ध्यान दीजिएगा, वास्तव में मंत्रिमंडल की शक्ति में वृद्धि होने का छठा कारण है प्रदत्त व्यवस्थापन। न केवल ब्रिटेन, मैं कह सकता हूँ कि पूरी दुनिया में, पूरी दुनिया भारत में भी ऐसा ही है, अमेरिका के बारे में भी आप ऐसा कह सकते हैं। अध्यक्षात्मक शासन प्रणाली कोई बात नहीं है, लेकिन अमेरिका में भी तो भाई राष्ट्रपति मतलब कार्यपालिका ही शक्तिशाली हो गई है डेफिनेटली। भारत में भी, ब्रिटेन में तो है ही है, उसका तो अध्ययन कर ही रहे हैं। प्रदत्त व्यवस्थापन के कारण भी मंत्रिमंडल शक्तिशाली होता जा रहा है। क्यों? सबसे पहले देखिए प्रदत्त व्यवस्थापन क्या है। भाई प्रदत्त व्यवस्थापन का मतलब ये होता है कि वास्तव में संसद के पास कार्यभार ज़्यादा होता है, समय का अभाव होता है, और इसके जो सदस्य होते हैं वो भी इतने योग्य अनुभवी नहीं होते। ऐसी स्थिति में हम कह सकते हैं कि संसद के पास समय का अभाव है, हैं? समय का अभाव होने के कारण, कार्यभार अधिक होने के कारण संसदें, संसदें मैं इसलिए बोल रहा हूँ केवल ब्रिटेन की बात नहीं, पूरी दुनिया की बात है ये। संसदें कानूनों की केवल मोटी रूपरेखा तैयार करती हैं और उसके बाद में उस मोटी रूपरेखा में रंग भरने का कार्य मंत्रिमंडल करती है। मतलब वास्तविक रूप में संसदें तो एक अस्थि पंजर तैयार करती हैं, वास्तव में मंत्रिमंडल ही उसमें रक्त मांस भरने का काम करता है। अर्थात संसद केवल कानून की मोटी रूपरेखा तैयार कर देती है, वास्तविक रूप में जो नियम और उपनियम बनाए जाते हैं वो मंत्रिमंडल के द्वारा ही बनाए जाते हैं। ये आपको ध्यान में रखना है। तो सबसे पहले देखें प्रदत्त व्यवस्थापन है क्या चीज़। प्रदत्त व्यवस्थापन का सीधा सा अर्थ है कि स्वयं संसद ही, स्वयं व्यवस्थापिका ही वास्तविक रूप में प्रशासनिक विभागों को नियम और उपनियम बनाने की शक्ति हस्तांतरित कर देती है। क्यों कर देती है? क्योंकि संसद के पास ना समय होता है इतना और ना ही वास्तविक रूप में इसके अंतर्गत सदस्य इतने योग्य होते हैं, इसी के साथ में कार्यभार भी बहुत ज़्यादा होता है, मतलब ना समय होता है, कार्यभार ज़्यादा होता है और ना ही इसके सदस्य इतने योग्य होते हैं। इसलिए संसद के सदस्य कानूनी की मोटी मोटी रूपरेखा तैयार कर देते हैं और इसके बाद में उस मोटी रूपरेखा के आधार पर नियम उपनियम बनाने की शक्ति संसद के द्वारा प्रशासनिक विभागों को सुपुर्द कर दी जाती है, हस्तांतरित कर दी जाती है, दे दी जाती है। यही प्रदत्त व्यवस्थापन है, यही हस्तांतरित विधान, इसको हस्तांतरित विधान भी कहते हैं, इसको प्रत्यायोजित विधान भी कहते हैं। प्रत्यायोजित विधान कि कानून बनाने की शक्ति किसी और को दी जा रही है, तो किसको दी जा रही है? संसद के द्वारा प्रशासनिक विभागों को दी जा रही है। और प्रशासनिक विभाग का अध्यक्ष कौन होता है? मंत्री होता है। तो सभी विभागों के जो अध्यक्ष हैं उनको मिलाकर के क्या बन गया? फिर मंत्रिमंडल बन गया। तो वास्तविक रूप में शक्तिशाली कौन हो गया? मंत्रिमंडल हो गया। फिर से बोल रहा हूँ, प्रदत्त व्यवस्थापन किसको कहते हैं, नोट कीजिएगा, यह एग्जाम पूछ लिया जाता है, विद्यार्थी अक्सर गलती करते हैं। प्रदत्त व्यवस्थापन किसको कहते हैं? जिसको हस्तांतरित विधान भी कहते हैं, प्रत्यायोजित विधान भी कहते हैं। तो किसको कहते हैं आप नोट कीजिएगा, जब संसद के द्वारा प्रशासनिक विभागों को नियम और उपनियम बनाने की शक्ति हस्तांतरित कर दी जाती है तो वह ही हस्तांतरित विधान या प्रदत्त व्यवस्थापन या प्रत्यायोजित विधान कहलाता है। मतलब मूलतः यहाँ बात यह आएगी कि स्वयं संसद ही प्रशासनिक विभागों को नियम उपनियम बनाने की शक्ति हस्तांतरित करती है। मतलब कानून की मोटी रूपरेखा तो संसद तैयार कर देती है, परंतु इसके बाद नियम और उपनियम बनाने की शक्ति प्रशासनिक विभागों को दे दी जाती है। भाई यही प्रदत्त व्यवस्थापन है। तो इसके कारण भी जो है मंत्रिमंडल शक्तिशाली होता जा रहा है या हो गया है। सातवां, संसद की कार्यवाही के नियम। भाई ब्रिटेन मंत्रिमंडल के शक्तिशाली होने का यह भी एक कारण है कि संसद की कार्यवाही के नियम ही कुछ ऐसे हैं। नियम क्या है? जैसे संसद के सत्र को आमंत्रित करना है तो मंत्रिमंडल ही तय करता है ये बात, ठीक है, सम्राट उसको आमंत्रित करता है, लेकिन कहेगा कौन, किसके परामर्श से होगा? मंत्रिमंडल। संसद में कब क्या कार्यवाही करनी है, कौन सा विधेयक प्रस्तुत करना है, किसके ऊपर कितना वाद विवाद करना है, ये सब मंत्रिमंडल ही तय करता है। अतः संसद की जो कार्यवाही के नियम हैं वो ऐसे ही हैं कि उनमें वास्तविक रूप में वास्तविक निर्णयकर्ता मंत्रिमंडल ही होता है, इसलिए मंत्रिमंडल की शक्ति में वृद्धि हो गई है। चलिए आगे बढ़ते हैं। आठवां है राष्ट्रीय आपात। भाई राष्ट्रीय आपात के कारण भी मंत्रिमंडल शक्तिशाली होता जा रहा है, न केवल ब्रिटेन बल्कि पूरी दुनिया में मैं कह सकता हूँ, जहाँ कहीं लोकतांत्रिक शासन प्रणाली है, राष्ट्र के ऊपर कोई संकट आ रहा है, हैं, युद्ध जैसी स्थिति, चाहे वो आर्थिक संकट हो, युद्ध जैसी स्थिति हो, तो ऐसी स्थिति में क्या होता है कि जो व्यवस्थापिका होती है इसके द्वारा शीघ्र निर्णय लिया ही नहीं जा सकता। भाई युद्ध जैसी स्थिति है मान लीजिएगा, हम्म?
आज के अंतर्राष्ट्रीय राजनीति का स्वरूप ही बदल गया है, हमेशा संकट की स्थिति बनी रहती है, है? तो ऐसी स्थिति में व्यवस्थापिका में तो पक्ष और विपक्ष होते हैं, आपस में उलझ जाएंगे, तर्क वितर्क करने लग जाएंगे, वाद विवाद करने लग जाएंगे। और आज की अंतर्राष्ट्रीय राजनीति का जो स्वरूप ऐसा है कि युद्ध जैसी स्थिति बनी रहती है, तो शीघ्र निर्णय की जरूरत होती है, तो व्यवस्थापिका में शीघ्र निर्णय लिया ही नहीं जा सकता। तो शीघ्र निर्णय तो केवल कार्यपालिका ही ले सकती है, मंत्रिमंडल के अंतर्गत ही ऐसा निर्णय हो सकता है। तो इसीलिए वास्तव में संकट जैसी स्थिति का सामना करने के लिए, युद्ध जैसी स्थिति का सामना करने के लिए वास्तविक रूप में स्वयं स्वयं व्यवस्थापिकाएं ही कार्यपालिका को शक्तियां सुपुर्द कर देती हैं कि ठीक है, देश को संकट से बचाया जाए, कोई दिक्कत नहीं है, मंत्रिमंडल शक्तिशाली बन जाए, मंत्रिमंडल निर्णय ले, हमें स्वीकार है। तो इस कारण भी मंत्रिमंडल शक्तिशाली हो गया। तो आप देखिएगा राष्ट्रीय आपात के कारण भी ब्रिटेन में मंत्रिमंडल शक्तिशाली हो गया। न केवल ब्रिटेन बल्कि मैं क्या कह रहा हूँ, सभी लोकतांत्रिक देशों में मंत्रिमंडल राष्ट्रीय आपात के कारण शक्तिशाली हो गया। भारत में भी देख सकते हैं, अमेरिका में भी देख सकते हैं आप। जबकि भारत और ब्रिटेन में संस्थात्मक शासन प्रणाली है, अमेरिका में अध्यक्षात्मक शासन प्रणाली, कोई बात नहीं, शासन प्रणाली जो भी है, लेकिन कार्यपालिका तो शक्तिशाली हो ही रही है सभी जगह, पूरी दुनिया में। क्या करें, पूरी दुनिया का मतलब लोकतांत्रिक शासन प्रणाली, तानाशाही शासन प्रणाली की तो बात ही अलग है। जो तानाशाही शासक होगा वही व्यवस्थापक, वही कार्यपालक, वही न्यायपालक, तो वहाँ तो ये निष्कर्ष लागू नहीं हो सकता है। यस, जैसे 1930 की आर्थिक मंदी, आर्थिक संकट के समय मंत्रिमंडल ने खुलकर शक्ति का प्रयोग किया है। प्रथम और द्वितीय विश्व युद्ध के समय भी मंत्रिमंडल ने खुल करके अपनी शक्ति का प्रयोग किया और स्वयं व्यवस्थापिका ने भी तहे दिल से इसका समर्थन किया कि देश को संकट से उबारें, खुलकर शक्ति का प्रयोग करें, हम आपके साथ हैं, लोक सदन आपके साथ है। नौवां है राष्ट्रीय वित्त पर मंत्रिमंडल का नियंत्रण। भाई वास्तविक रूप में देखा जाए तो वित्त के ऊपर भी नियंत्रण किसका होता है? मंत्रिमंडल का ही होता है। आय और व्यय का जो ब्यौरा होता है जिसको बजट कहते हैं, कौन तैयार करता है? मंत्रिमंडल तैयार करता है। वो एक अलग बात है कि बिना लोक सदन की अनुमति के मंत्रिमंडल एक पाई भी खर्च नहीं कर सकता, लेकिन लोक सदन में भी तो इनका बहुमत है भाई, लोक सदन में इनका बहुमत है। जिस राजनीतिक दल को बहुमत प्राप्त होता है उसमें से तो मंत्रिमंडल गठन होता है, तो लोक सदन में इनका बहुमत है, बहुमत है तो डेफिनेटली इन्होंने जो आय और व्यय का ब्यौरा तैयार किया जिसको बजट कहा जाता है, वो लोक सदन में पारित होगा ही होगा, पारित होगा। तो आप मुझे बताइएगा वित्त पर किसका नियंत्रण हो गया? मंत्रिमंडल, मंत्रिमंडल का नियंत्रण। यस, ना केवल ब्रिटेन, भारत में भी ऐसा ही है। सभी लोकतांत्रिक शासन प्रणाली वाले देशों में वित्त के ऊपर मंत्रिमंडल का ही नियंत्रण है। अतः इस आधार पर भी मंत्रिमंडल शक्तिशाली हो गया है, मंत्रिमंडल का महत्व बढ़ता जा रहा है, मंत्रिमंडल के कार्यों की संख्या भी व्यवस्थापिका के बनिस्बत बढ़ती जा रही है। यस, अंतिम दसवां है मंत्रिमंडल के पास लोक सदन के विघटन की शक्ति। भाई मंत्रिमंडल के पास लोक सदन के विघटन की जो शक्ति है, इसके कारण भी मंत्रिमंडल शक्तिशाली हो गया है। क्यों? जब ब्रिटेन में मंत्रिमंडल को ये लगता है, क्या लगता है कि भाई राष्ट्र का समर्थन हमारे साथ है, ये तो क्लियर है। जिस दल को बहुमत मिलता है उसमें से तो मंत्रिमंडल गठन किया जाता है, तो ये तो क्लियर होगा कि भाई राष्ट्र उनके साथ है, देश उनके साथ है, जनता ने उनको समर्थन दिया है, बहुमत में भेजा है। परंतु लोक सदन मंत्रिमंडल ने जो नीतियां तय की हैं उनका समर्थन नहीं कर रहा है। तो ऐसी स्थिति मंत्रिमंडल क्या करेगा? मंत्रिमंडल सम्राट से परामर्श करके और क्या कर देगा, फिर लोक सदन का विघटन करा देगा। तो ये लोक सदनों को विघटित करने की शक्ति ऐसी शक्ति है मंत्रिमंडल के पास जिसके द्वारा लोक सदन को नियंत्रण में रखा जाता है, संसद को अपने अधीन रखा जाता है, संसद को नियंत्रित रखा जाता है और मंत्रिमंडल खुल करके अपनी शक्तियों का प्रयोग करती है, जैसा चाहे वैसी नीतियां बनाती है, जैसा चाहे वैसे कानून बनवाए जाते हैं। किसी भी रूप में लोक सदन विरोध कर ही नहीं सकता। क्यों? क्योंकि सत्तारूढ़ पक्ष तो इसलिए विरोध नहीं करेगा कि भाई दल का कठोर अनुशासन है, दूसरी तरफ विरोधी दल भी खुल करके विरोध नहीं कर सकता। क्यों? क्योंकि मंत्रिमंडल ने अगर सम्राट से परामर्श करके लोक सदन का विघटन करा दिया तो फिर विपक्ष को भी तो पद छोड़ना पड़ेगा, तो वो चाहेंगे ही नहीं कि समय से पहले हम पद छोड़ें। तो इस आधार पर कहा जा सकता है कि दोनों ही दल, मतलब सत्तारूढ़ और विपक्ष, सत्तारूढ़ और विपक्ष दोनों ही वास्तविक रूप में मंत्रिमंडल की नीतियों का समर्थन करते हैं। विशेषकर द्विदलीय पद्धति में ऐसा होगा ही होगा। इसलिए तो ऐसी, ऐसी फाइनल ने कहा है कि भाई वास्तविक रूप में देखा जाए तो संसदात्मक शासन प्रणाली पूर्ण रूप में सफल तभी हो सकती है जबकि द्विदलीय व्यवस्था हो वहाँ। तो हमारे भारत में क्या है, संसदात्मक शासन प्रणाली तो है लेकिन द्विदलीय व्यवस्था नहीं है, बहुदलीय व्यवस्था है। इसलिए ऐसे फाइनल ने कहा कि भारत के अंतर्गत वास्तविक रूप में राज्य व्यवस्था को सफल होना है तो द्विदलीय व्यवस्था उभर कर सामने आनी चाहिए। खैर वो बात अलग है, मैंने तो एक एग्जाम्पल दिया है। तो ठीक है, मंत्रिमंडल के पास लोक सदन के विघटन की शक्ति है, इसके एक आधार पर भी जो है मंत्रिमंडल संसद को अपने नियंत्रण में रखता है और मंत्रिमंडल शक्तिशाली हो जाता है, है? अच्छा, इसके बाद मैंने दो वाक्यांश लिए, एक जेनिंग्स का और दूसरा कीथ का। देखो ध्यान दें, जेनिंग्स क्या करें, जेनिंग्स, जेनिंग्स क्या करें कि लोक सदन भयभीत रहता है कि कहीं मंत्रिमंडल सम्राट से परामर्श करके लोक सदन का विघटन ना करा दे। नोट कीजिएगा, लोक सदन का विघटन ना करा दे, इसलिए <laughs> मंत्रिमंडल की नीतियों का लोक सदन समर्थन करता है। नंबर एक बात मैंने संक्षेप में लिखा है, यहाँ बिंदु का तात्पर्य है, पूरी कोटेशन मैंने आपको बोल दी है, वाक्यांश बोल दिया है। क्या कि लोक सदन भयभीत रहता है कि कहीं मंत्रिमंडल सम्राट से परामर्श करके हैं लोक सदन का विघटन ना करा दे, इस भय से, इस भय से लोक सदन मंत्रिमंडल की नीतियों का समर्थन करता है मंत्रिमंडल की नीतियों का समर्थन करता है और इस आधार पर मंत्रिमंडल शक्तिशाली बन जाता है। दूसरी बात, कीथ कीथ कह रहे हैं कि मंत्रिमंडल के पास, लिखें आप, मंत्रिमंडल के पास, मैंने संक्षेप में लिखा है मंत्रिमंडल के, ये तो इसलिए नोट कर लेते हैं कि भाई कोई बात छुप ना जाए। क्या? मंत्रिमंडल के पास लोक सदन के विघटन की शक्ति से, या मैंने यहाँ लिखा है विघटित की शक्ति से, मतलब लोक सदन को विघटित करने की शक्ति से, ऐसे भी लिख सकते हैं, लोक सदन को विघटित करने की शक्ति से अपने दल, विरोधी दल के सदस्यों पर भी नियंत्रण स्थापित कर लिया है। कौन कह रहे हैं? कीथ कह रहे हैं कि भाई मंत्रिमंडल ने लोक सदन को विघटित करने की शक्ति से अपने दल, अपने दल विरोधी दल के सदस्यों पर भी नियंत्रण स्थापित कर लिया है। कैसे? भाई सीधी सी बात है, अपने दल पर नियंत्रण इसलिए होगा, क्यों होगा? क्योंकि दल का कठोर अनुशासन है, कठोर अनुशासन है तो उनको मंत्रिमंडल की बात माननी पड़ेगी। क्यों? क्योंकि प्रधानमंत्री सचेतक से कह रहा है, निर्देश दे रहा है कि दल के सदस्यों को निर्देश दिया जाए कि विधेयक का समर्थन करना है, विरोध करना है, दल का कठोर अनुशासन है, दल के सदस्यों को मानना पड़ेगा, तो मंत्रिमंडल नीति का समर्थन करना पड़ेगा। अब दूसरी तरफ विरोधी दल के सदस्यों पर भी नियंत्रण होता है। क्यों होता है? क्योंकि विरोधी दल के सदस्यों को भी डर रहता है कि अगर हमने बार-बार मंत्रिमंडल की नीतियों का विरोध किया तो कहीं ऐसा ना हो जाए कि मंत्रिमंडल सम्राट से कहकर लोक सदन का ही विघटन करा दे। इसलिए उनको भय बना रहता है कि अगर ऐसा होगा, लोक सदन विघटित होगी तो हमें ही पद छोड़ना पड़ेगा। विपक्ष के जो हम कहें कि सांसद होते हैं, संसद के जो सदस्य होते हैं, लोक सदन के जो सदस्य होते हैं विपक्ष के, उनको ही पद छोड़ना पड़ेगा। तो इसलिए दोनों ही के ऊपर, दोनों ही दलों के ऊपर, भाई सत्तारूढ़ और विरोधी या विपक्ष, दोनों के ऊपर ही नियंत्रण रहता है। किससे? मंत्रिमंडल के पास लोक सदन को विघटित करने की जो शक्ति है उससे। अतः निष्कर्ष में कहा जा सकता है कि इन सभी कारणों से ब्रिटेन में मंत्रिमंडल के कार्यों की संख्या बढ़ रही है, मंत्रिमंडल की शक्तियां बढ़ रही हैं। इसी के साथ में वर्तमान अंतर्राष्ट्रीय राजनीति के परिदृश्य के आधार पर कहा जा सकता है कि मंत्रिमंडल का महत्व भी दिन प्रतिदिन बढ़ता जा रहा है। क्यों? क्योंकि आज अंतर्राष्ट्रीय राजनीति का स्वरूप बदल गया है। पूरी दुनिया में अनेकों राष्ट्र राज्य महाशक्ति के रूप में उभर कर सामने आ रहे हैं। अंतर्राष्ट्रीय राजनीति एक बहुध्रुवीय विश्व व्यवस्था के रूप में उभर कर सामने आ रही है। ऐसी स्थिति में युद्ध जैसा स्थिति हमेशा बनी रहती है, युद्ध का संकट हमेशा बना रहता है। इसके लिए शीघ्र निर्णय की आवश्यकता होती है और शीघ्र निर्णय, जल्दी से निर्णय व्यवस्थापिकाएं नहीं ले सकती हैं। मंत्रिमंडल ही जल्दी से जल्दी शीघ्र निर्णय ले सकता है, जल्दी से जल्दी या शीघ्र निर्णय ले सकता है। तो इसलिए भी मंत्रिमंडल का महत्व बढ़ता जा रहा है। आशा करता हूँ ये सब बातें आप ठीक से समझ गए होंगे। Thank you very much.